Hello mommies, welcome to women Duniya. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के 28th week के बारे में। ये सप्ताह आपकी प्रेगनेंसी का सातवां महीना और तीसरी तिमाही है। इस तिमाही में आपको कई तरह के दर्द के साथ गुजरना पड़ता है। बहुत सारी महिलाओं को इस तीसरी तिमाही के शुरुआत से ही कॉन्ट्रैक्शंस आने लगते हैं। बहुतों के प्रसव भी इस तिमाही में होने का खतरा रहता है। अब तक तो आप समझ ही गई होंगी कि इस तिमाही में आपको अपना और अधिक ध्यान रखने की जरूरत है। साथ ही अपने शिशु की हलचल और अपने शरीर में हो रहे बदलावों पर भी अपनी नजर रखें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं इस सप्ताह में बच्चे का विकास कहाँ तक पहुँचा है। इस सप्ताह के अंत तक शिशु 14.6 इंचेस तक लंबा हो चुका होता है और उसका वजन लगभग एक किलोग्राम तक हो जाता है। शिशु अभी एक बड़े गोभी के आकार का होता है। शिशु अपने जन्म के समय अभी के वजन का लगभग तीन गुने वजन तक का हो जाता है। शिशु अब आपके गर्भ में हंस सकता है, रो सकता है, उदास हो सकता है या कभी बहुत खुश भी हो सकता है। शिशु की आंखें अब चीजों पर फोकस करना सीख रही हैं। साथ ही शिशु अब अपनी पलकें भी झपका सकता है। अब हम बात करते हैं इस सप्ताह में आपके शरीर में क्या बदलाव होते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान खासकर इस तिमाही में भी कुछ परेशानियां पहले जैसी ही होंगी जो दूसरे तिमाही से चलती आ रही है, जैसे कि कब्ज होना, गैस बनना, डकार आना, एसिडिटी होना, पेट फूलना, पेट भरा भरा लगना, सांस लेने में तकलीफ होना। शिशु की हलचल से अभी थोड़ा दर्द जैसा लग सकता है क्योंकि शिशु की हड्डियां अब मजबूत हो रही है। समय के साथ ये परेशानी भी बढ़ेगी जिसके लिए आप चाह कर भी कुछ नहीं कर सकती। पर अगर आप चाहें तो आप अपने पेट पर हल्के हाथों से अपना हाथ फेर सकती हैं, अपनी पोजीशन बदल कर देख सकती हैं, थोड़ा टहल सकती हैं। इससे आपको थोड़ा आराम मिलेगा। अभी आपको पीठ दर्द, कमर दर्द, पैरों में दर्द या सूजन रहना भी इस तिमाही में बिल्कुल सामान्य है। इसी तरह प्रेगनेंसी के आखिरी चरण में वजन का बढ़ना भी बिल्कुल नॉर्मल है। इसके अलावा योनि मार्ग से सफेद पानी का स्राव होना भी इस तिमाही में बढ़ जाता है। ये स्राव होने वाले शिशु को बाहरी संक्रमण से बचाता है। बढ़ते वजन का दबाव नसों पर भी पड़ता है और नसें नीली नीली दिखाई देने लगती है। ये गर्भावस्था में बिल्कुल नॉर्मल होता है। आइए अब हम जानते हैं इस सप्ताह में आपको अपनी क्या केयर करनी चाहिए। आपको अब अपने शिशु के किक पर ध्यान देना शुरू कर देना चाहिए। आपको कम से कम दो घंटे में शिशु की किक दस बार महसूस होनी चाहिए। डॉक्टर्स इसे ही एक आइडियल पैमाना मानते हैं। इसके अलावा सिर्फ इस तिमाही में नहीं बल्कि पूरी प्रेगनेंसी के दौरान आपको संतुलित आहार लेना चाहिए, थोड़ी-थोड़ी एक्सरसाइज करते रहनी चाहिए, भरपूर मात्रा में पानी पीना चाहिए और कम से कम आठ से दस घंटे की अच्छी नींद लेनी चाहिए। आपको इस तिमाही से अपने आहार में आयरन की मात्रा भी बढ़ा देनी चाहिए। इसके लिए आप पालक, बीन्स, अंडा, मीट और काजू खा सकती हैं। इसके अलावा आपको अभी फाइबर की मात्रा भी अपने आहार में बढ़ा देनी चाहिए। इसके लिए आप दैनिक आहार में केला, संतरा, बादाम, गाजर, ब्रोकली, एप्पल या आलू ले सकती हैं। आपको अभी एक ही बार में भरपेट खाना नहीं खाना है। आपको अभी हर एक दो घंटे में थोड़ी थोड़ी मात्रा में कुछ पौष्टिक खाना खाते रहना है। इससे आपको पेट संबंधी समस्या में भी राहत मिलेगी। आइए अब हम जानते हैं इस सप्ताह में आपको क्या नहीं करना चाहिए। इस सप्ताह में आपको अधिक मरकरी युक्त मछलियों का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही आपको चाय, कॉफी, सिगरेट, शराब और तंबाकू का सेवन भी नहीं करना है। गर्भावस्था के दौरान हर गर्भवती महिला को खासकर तीसरी तिमाही में हल्का फुल्का एक्सरसाइज जरूर करना चाहिए और पूरा दिन एक्टिव रहना चाहिए। पर आपको अपने शरीर की मांग को अनदेखा नहीं करना है। अगर आप थका हुआ महसूस कर रही हैं तो आपको आराम करना चाहिए। आपको खुद को जबरदस्ती नहीं थकाना है। आइए अब हम जानते हैं इस सप्ताह में क्या हो तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। डॉक्टर इस हफ्ते आपको कलर डॉपलर स्कैन के लिए बोल सकते हैं। अगर डॉक्टर को बच्चे की तरफ जाने वाला ब्लड फ्लो की मात्रा थोड़ी कम लग रही हो, बच्चे की ग्रोथ थोड़ी कम लग रही हो, आपको मधुमेह या हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो, आप सिगरेट या शराब की आदी हो, आपके गर्भ में जुड़वा बच्चे हो या बच्चे का विकास सही ढंग से ना हो रहा हो तो भी डॉक्टर आपको ये स्कैन करवाने के लिए कहते हैं। इसके अलावा अगर आपको अपने शिशु की हलचल में कुछ परिवर्तन समझ आए, अगर अचानक से शिशु की हलचल कम हो गई हो या बढ़ गई हो तो भी आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में जरूर बताना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके कमर या पीठ में दर्द हो, साथ ही योनि मार्ग से सफेद पानी की जगह दही जैसा चिपचिपा या खून के साथ गाढ़ा डिस्चार्ज दिखाई दे तो भी आपको बिना देर किए डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। तो ये वीडियो थी प्रेगनेंसी के 28th week के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.